दोस्तो एक काल्पनिक कहानी पर फिल्म बनाना आसान हो सकता है लेकिन किसी सची घटना पर फिल्म बनानी है तो डाइरेक्टर मो कर जाते हैं और पीछे हट जाते हैं और खास कर वो सच जो पिछले 32 सालों से चुपाया गया हो पिवेक अगनी होतरी ने दो कास्मीर फैल्स मूवी बना कर जो जलबा दिखाया है वह सच में तारिफ के काविल है लेकिन बहुत कम लोग यह जानते हैं कि इस फिल्म को बनाने में 4 साल लगे 5000 घंटे की रिसर्च की गई 3,10 को पुराने 15,000 पेज को खटा करके इस फिल्म को बनाया गया अगनी होतरी जी कहते है कि उनके पत्नी पलवी जोसिय और वह खुद कास्मीरी पंडितों से मिलने के लिए दुनिया भर के कई देशों और भारत के कई सहरों में गए थे और उन्होंने लगभग 700 से जादा कास्मीरी पंडितों का इंटर्वियू लिया और कई जगह तो इंटर्वियू लेते समय उनके आखों में आसु आ गए थे दोस्तों मैं कहता हूं कि ये कोई फिल्म नहीं है बल्कि एक करवा साथ है जिसे बताने के लिए विवेक अगनी होतरी ने अपना सब कुछ लगा दिया